Hello everyone, कई सारे लोगों को कमेंट आ रहा था कि ए जो contents not verify लिखा आ रहा है SSC MTS के form में जब आप अपना login करके अपना application status चेक करते हो तो दोस्तो यहाँ पर registration status और आपका form apply content not verified application status में भी content not verified, contents not verified तो दोस्तो इसका क्या मतलब है कि हमारा form reject हो जाएगा तो दोस्तो आज की इस video में clear करूँगा इस doubt को आपके तो दोस्तो definitely इस video को complete watch करना सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले क्या करना आपको form बरना है उसके बाद आपकी जो complete हो जाए form बरना, fees means complete हो जाए उसके बाद आपको ऐसा status देखने को मिलेगा तो दोस्तो इससे आपको घवराना नहीं है क्योंकि सबसे पहले हमें क्या करना होता है अपना form apply करना होता है तो हमने अपना registration तो पहले ही complete कर लिया था उसके बाद हमने जब form apply किया तो photo signature upload कर दिये हैं form भी हमारा complete हो चुका है payment भी हमारा complete हो चुका है और जो application है वो उनको received हो चुका है अब इनका मतलब यह है कि हमारे पास यह सब चीज़ें तो आपने कर दी है अभी आपका जो content से उसको verify नहीं किया गया है तो दोस्तो यह verify तब किया जाता है जब आपकी जो form भरने की last date है वो निकल जागी उसके बाद department हर एक candidate का जो form होता है उसको verify करते हैं वो तो system की दोरा verify किया जाता है कहीं पर भी बहाँ पर जैसे आपने photo गलत upload कर दिया जैसे आपने बुलर photo upload कर दिया या पर आपने google spend की photo upload कर दिया तो जब बहाँ पर आपका content verify किया जाएगा फिर बहाँ पर यदि आप ने कुछ भी गलत upload किया है तो आपका form reject कर दिया जाएगा तो दोस्तो आपको पता होगा सबसे पहले तो हम form apply करते हैं वो सारी चीज़ें आपने process complete कर ली है उसके बाद आपका content को verify किया जाता है यदि सब सही पाया जाता है तो आपके admit card भी आ जाते हैं जब exam होगा इसका और जिनके कुछ भी गलत है उनके admit card नहीं आएंगे उनके admit card में मतलब जब download करते हैं तो उनका लिखा आ जाता है कि your form rejected तो दोस्तो ये तो बाद में चेक किया जाता है इससे आपको गवराना नहीं है ये department अब जैसे form की last date 24 कर दी गई है उसके बाद एक content verify किया जाएगा और जिनके भी verify हो जाएंगे लगवक सभी के हो जाते हैं और जिनकी form में कोई problem होती है उनका ही reject होता है form तो दोस्तो content verify department के द्वारा किया जाता है इससे आपको कुछ भी गवराना नहीं है ये आपका verify कर लिया जाएगा बाद में और आपके admit card आ जाएंगे एक जाम आपका अपरेल मई में है या अपरेल में तो कुछ दिन पहले आपके admit card भी आ जाएंगे तो दोस्तो इससे कुछ भी गवराना नहीं है ये आपका जो आपका data है उसको बाद में ये verify करेंगे इसलिए बताया गया है कि अभी आपका content verify नहीं किया गया है और आपने ये सब complete कर दिया है